नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teaching Wallah पर। मेरा नाम कमलदीप सिंह है। एक बेहतरीन इंफॉर्मेशन आप सभी के सामने लेकर आया हूं reet 2025 को लेकर। तो आप सभी लोग जानते हैं कि reet आजकल बड़ा चर्चा में है और reet का जो एग्जामिनेशन है वो बहुत जल्द आपको देखने के लिए मिलने वाला है। तो मैं reet के बारे में थोड़ा जानकारी आपको दे देता हूं कि reet का एग्जाम कौन-कौन दे सकता है, विज्ञप्ति कब आएगी और एग्जामिनेशन कब कंडक्ट कराया जाएगा। इन तीनों मुद्दों पर आज के इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं reet होता क्या है। तो ये राजस्थान की शिक्षा पात्रता परीक्षा होती है, यानी कि आप अगर राजस्थान में टीचर बनना चाहते हैं तो ये शिक्षक पात्रता परीक्षा को आपको उत्तीर्ण करना होता है, ठीक है। तो राजस्थान, ठीक है, ठीक है, तो Rajasthan eligibility exam for teachers इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। तो राजस्थान में एलिजिबिलिटी एग्जाम्स है टीचर के लिए और इसमें कौन-कौन एग्जाम दे सकता है मैं आपको बता देता हूं। दो लेवल पर कंडक्ट कराया जाता है, एक तो लेवल 1 पर और एक लेवल 2 पर। दो लेवल पर इस एग्जाम को कंडक्ट कराया जाता है। तो पहला लेवल जो होता है वो प्राइमरी के लिए होता है कि अगर आप जो है प्राइमरी विद्यालय में शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपको लेवल 1 क्वालिफाई करना होता है, और आप अगर जो है अपर प्राइमरी में शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपको जो है लेवल 2 क्वालिफाई यहां पर करना होता है। तो अगर हम बात करते हैं यहां पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो आप अगर लेवल 1 में हैं तो आपने एलिमेंट्री एजुकेशन में 2 साल का डिप्लोमा किया हो, तो एलिमेंट्री एजुकेशन का 2 ईयर डिप्लोमा आपके पास में होना चाहिए, चाहे वो किसी भी नाम से जाना जाता हो, ठीक है, चाहे वो किसी भी नाम से जाना जाता हो। आ, जैसे कि आप बात करते हैं बीएलएड की, आपने बीएलएड कर रखा हो, यह आपका 4 साल का कोर्स होता है। एलिमेंट्री एजुकेशन में 2 साल का डिप्लोमा डीएलएड के नाम से आता है, डीएलएड आपने किया हुआ हो, ठीक है, या फिर आपने जो डीएड होता है एलिमेंट्री एजुकेशन में वो आपने किया हो, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, ठीक है। साथ के साथ में आपने 12th कर रखा हो 50% अंकों के साथ में, और साथ के साथ आपने 2 साल में जो आपका प्राथमिक शिक्षा होती है उसमें आपने 2 साल का एलिमेंट्री एजुकेशन में प्राथमिक शिक्षा का डिप्लोमा लिया हो, ठीक है। इसके साथ में अगर मैं बात करता हूं, आप अगर लेवल 2 के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। आपने जो है ग्रेजुएशन आपने किया हो, ठीक है, साथ के साथ में आपने इसमें डीएलएड कर रखा हो, साथ में आपने 4 साल का जो कोर्स होता है बीएलएड आपने किया हो, या फिर आपने बीएससी एजुकेशन, जो आपका इंटीग्रेटेड कोर्स होता है, बीए एजुकेशन, ठीक है, तो ये इंटीग्रेटेड जो कोर्स होते हैं चार साल के, ये आपने कर रखे हो, ठीक है। साथ के साथ में आपने अगर बीएड किया हुआ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सभी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आप जो है लेवल टू में सिक्स टू एट के लिए अप्लाई कर पाएंगे अगर ये आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है देन, ठीक है। पेपर वन में बीएड वाले अप्लाई नहीं कर पाएंगे, पेपर टू में बीएड वाले अप्लाई कर पाएंगे यहाँ पर, ठीक है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं जो तैयारी कर रहे हैं आपके REET के लिए, आपने ये एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अगर पास किया हुआ है तो आप इन दोनों लेवल में अप्लाई कर पाएंगे। अब अगला सवाल आता है परीक्षा कब होगी, तो मैं आपको परीक्षा के बारे में बता देता हूं। एक न्यूज के अकॉर्डिंग जो आपका REET का जो आयोजन है आपके 2025 के जनवरी के 20 जनवरी के आसपास होगा, दूसरे पखवाड़े में इसको जो है कंडक्ट कराया जाएगा। यानी कि REET का जो एग्जाम है वो 2025 में, ठीक है, 2025 में जनवरी के महीने में आपका 20 तारीख के आसपास इसको कंडक्ट कराया जाएगा। और सवाल यह है कि वैकेंसीज कितनी होंगी, ठीक है। तो बड़ा सवाल है, शिक्षा मंत्री ने डेढ़ लाख शिक्षक भर्तियों की घोषणा यहां पर करी है, यानी कि पद कितने हैं अगर मैं बात करूं, डेढ़ लाख पदों पर यह कंडक्ट कराया जाएगा। यानी कि पुराने पैटर्न में कोई बदलाव नहीं हुआ है, यह भी एक बड़ी खबर है। यानी कि पहले आपको REET का एग्जाम देना पड़ेगा और उसके बाद में एक और शिक्षक भर्ती कंडक्ट कराई जाएगी जिसमें आप डेढ़ लाख पदों पर जो है कंपीट कर सकते हैं और डेढ़ लाख पदों में आपका एक पद वहां पर हो सकता है। तो मैं बता देता हूं इसमें कोई भी पैटर्न में चेंज यहां पर नहीं है, यानी कि पैटर्न में बदलाव नहीं हुआ है REET exam के, पैटर्न में कोई बदलाव नहीं हुआ है, ठीक है, पैटर्न में कोई बदलाव नहीं हुआ है रिसेंट खबर के मुताबिक। यानी पहले आपको जो है आपका REET का एग्जाम देना पड़ेगा, ठीक है, और REET के एग्जाम के बाद में आफ्टर आपको जो है टीचिंग एग्जाम देना पड़ेगा, शिक्षक भर्ती वाला एग्जाम देना पड़ेगा जो वहां पर आपका होने वाला है भर्ती के लिए, यानी कि रिक्रूटमेंट एग्जाम आपको देना पड़ेगा अगर बोले तो, ठीक है। तो रिक्रूटमेंट एग्जाम आपको देना पड़ेगा। तो ये आपके REET के लिए होने वाला है, पुराने पैटर्न पर ही आधारित है, नया पैटर्न इसमें कुछ नहीं इंट्रोड्यूस कराया गया है। अब बात ये उठती है कि भाई REET की परीक्षा तो आपने निकाल दी, एग्जाम कब कंडक्ट होगा इसका, ठीक है। अब देखिएगा, मैं आपको बता देता हूं कि जनवरी में अगर इसका नोटिफिकेशन आ जाता है, नोटिफिकेशन अगर आपका जनवरी के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है, 20 जनवरी के आसपास आपको नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाता है, तो आपको जो है आ, मार्च के एंड में या अप्रैल में, ठीक है, इसका एग्जाम देखने के लिए मिल जाएगा।
तो मार्च या अप्रैल 2025 में इसका एग्जाम आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो आपके पास ज्यादा समय नहीं है, इस निर्धारित समय में आप अपनी प्रिपरेशन को कर सकते हैं। Teaching Wallah के साथ जुड़ के अपनी प्रिपरेशन को और बेटर कर सकते हैं ताकि आप शिक्षक बनने के सपने को पूरा कर सकें, ठीक है। और मैं बता देता हूं, REET का जो पेपर होता है उसका जो पैटर्न होता है वो बिल्कुल सीटेट के जैसा ही होता है। जैसे सीटेट के एग्जाम का पैटर्न है, सेम REET के एग्जाम का पैटर्न होता है। Child development, pedagogy, language part होता है, मैथमेटिक्स होता है, ईवीएस वगैरह आती है, साइंस वगैरह आती है उसके अंदर, ठीक है। तो पैटर्न बिल्कुल सेम रहने वाला है। तैयारी आपको करनी है तो अभी से प्रिपेयर हो जाइए चीजों को लेकर और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइएगा, ठीक है। चलिएगा, तो डेढ़ लाख भर्तियां हैं, बहुत सारी भर्तियां हैं, मौका हाथ से छूटने ना पाए। अभी से चीजों को लेके चलोगे तो बेटर तरीके से कंपीट कर पाओगे बाकी लोगों के साथ में भी, है ना। और उसके लिए मैं आपको बता देता हूं तरीका, आप Teaching Wallah के साथ जुड़ के अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर सकते हैं और अपने शिक्षक बनने के सपने को पूरा कर सकते हैं। तो मैं आपको यहां पर यह भी बता देना चाहता हूं कि हमने जो है यहां पर आप सभी के लिए विभिन्न प्रकार के कोर्सेज निकाले हुए हैं, जिसमें आपका एक टीचिंग महापैक है जो वन ईयर के सब्सक्रिप्शन में आता है। इसमें आपको एक साल का सब्सक्रिप्शन मिलता है जिसमें आप सारे कोर्सेज की प्रिपरेशन कर सकते हैं, चाहे वो REET का हो, चाहे सीटेट का हो, चाहे एमपी tet का हो, चाहे बिहार में बीपीएससी का एग्जाम हो, चाहे यूपी में सुपर tet का एग्जाम हो, ठीक है। तो दो साल सब्सक्रिप्शन और एक साल सब्सक्रिप्शन के साथ में आप अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं। और किसी भी प्रकार की समस्या आपको आएगी तो हम लोग उसके लिए ऑलवेज अवेलेबल हैं। कोई भी आपका डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो जुड़े रहिए Teaching Wallah के साथ अपनी प्रिपरेशन के लिए। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद एंड बाय बाय।